किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। आज के इस वीडियो में हम लहसुन की फसल में NPK जीरो जीरो पचास खाद के स्प्रे के बारे में बात करने वाले हैं। किसान भाइयों, आज मैं खुद अपने लहसुन की फसल में NPK जीरो जीरो पचास का स्प्रे करने वाला हूं, तो इसके बारे में हम विस्तार से बात करेंगे कि इस खाद के स्प्रे से क्या-क्या फ़ायदे होंगे, लहसुन की कौन सी अवस्था में इसका हमें स्प्रे करना चाहिए और इसके स्प्रे से क्या लहसुन की भंडारण क्षमता पर कोई प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में भी हम वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें। और किसान भाइयों, आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। किसान भाइयों, अगर हम बात करें NPK जीरो जीरो पचास खाद के बारे में, तो इसमें साफ तौर पर लिखा हुआ है कि इसमें पचास प्रतिशत पोटास होता है और सत्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत सल्फर होता है। तो अब हम इनके फ़ायदों के बारे में एक एक करके बात करते हैं। तो जो पोटास होता है ये पौधे का जो कंद होता है उसको बड़ा बनाता है, कंद में चमक पैदा करता है, कंद को वजनदार बनाता है, यानी कि कुल मिलाकर बात करें तो ये आपकी पैदावार को बढ़ाता है। किसान भाइयों, उसके अलावा इसमें जो सल्फर है ये पौधे में जो कंद बनता है उसमें उसकी गुणवत्ता को बढ़ाता है, जिससे क्या होगा कि अगर आप घर पर इसको ज़्यादा दिनों तक रोक कर रखना चाहो, यानी कि इसका स्टॉक करना चाहो तो आप स्टॉक भी कर सकते हो, यह किसी भी प्रकार से ख़राब नहीं होगा। तो किसान भाइयों, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये जो एक किलो का पैकेट है ये दो सौ रुपये में मैं लेके आया हूँ और इसकी मात्रा जो आपको रखनी है तो प्रति एकड़ एक किलोग्राम रखनी है, यानी कि एक किलो में एक एकड़ में आपके मात्र दो सौ रुपये का खर्चा आएगा। और एक टंकी में आपको क्या करना है कि सौ ग्राम जीरो जीरो पचास खाद डाल देना है। आप चाहे तो इसको गोल बनाकर फिर एक टंकी में डाल सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट टंकी में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसा कि ये लहसुन है हमारा, तो इस लहसुन में मैं चार टंकी जीरो जीरो पचास खाद का स्प्रे करने वाला हूँ। तो एक किलोग्राम से मैंने 600 ग्राम निकाल लिया है, अब यह मात्र 400 ग्राम बचा हुआ है। तो इसका मैं पहले तो पानी में गोल बनाऊंगा और फिर डिब्बों के हिसाब से प्रति टंकी के मैं इसका प्रयोग करने वाला हूं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं लहसुन की कौन सी अवस्था में इसका प्रयोग करना चाहिए। तो इसके लिए हमने लहसुन का एक पौधा उखाड़ा है, तो आप इसमें देख सकते हैं कि ये इसमें कंद किस प्रकार से बन चुका है। इसमें कंद छोटे नींबू के आकार का बन गया है और इसमें जड़ों का विकास काफ़ी अच्छा है। इस, इस लहसुन का तना भी काफ़ी अच्छा है, पत्तियां ऊपर तक हरी भरी है। और किसान भाइयों, अब, अब इस चीज़ में ज़रूरत है तो सिर्फ कंद को बड़ा करने की, तो इसीलिए हम इसमें पोटास का प्रयोग कर रहे हैं।
और किसान भाइयों, पोटाश के साथ आप बोरान का प्रयोग भी ज़रूर करें। हमने तो इस खेत में बोरान बोरान का प्रयोग जब हमने सिंचाई की थी तभी कर दिया था, लेकिन अगर आपने बोरान का प्रयोग नहीं किया है तो पोटाश के साथ बोरान का प्रयोग भी ज़रूर करना है। बोरान की मात्रा प्रति एकड़ आपको 250 ग्राम रखनी है। उसके अलावा बहुत सारे किसान भाई पीजीआर के बारे में पूछते हैं, तो पीजीआर क्या काम करता है कि इस लहसुन में जो ऊपर की तरफ जो इसकी एनर्जी जाती है, ताकत जाती है, यह उसको डाइवर्ट करके नीचे की तरफ लाता है, यानी कि पौधे की पूरी एनर्जी इसके जड़ में जाने लगती है, जिससे क्या होता है कि ये कंद है तो ये बड़ा मजबूत और चमकदार बनता है। और किसान भाइयों, पीजीआर के प्रयोग से भी लहसुन की भंडारण क्षमता पर कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। तो किसान भाइयों, यह वीडियो यही तक था। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।